हेलो गाइस, आज हम आपके साथ में एक ऐसे शेक की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जो हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी बनता है और इसे बनाने में भी कोई झंझट नहीं है। घर में रखे कुछ इंग्रेडिएंट से ही आप इस शेक को तैयार कर सकते हैं और मिनटों में ये शेक बनकर तैयार हो जाता है। बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी ये शेक बहुत पसंद आता है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं, लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से सविनम्र निवेदन है कि अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। साथ ही ऐसी अच्छी अच्छी और इजी रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें यहाँ पर ज़रूरत है खरबूजे की। तो हमने यहाँ पर एक खरबूजा लिया है क्योंकि हम यहाँ पर आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं muskmelon shake. तो अब हम इस खरबूजे को पहले कट कर लेंगे। खरबूजे को कट करने के बाद अब हम खरबूजे के अंदर जो सीड्स है उन्हें निकालकर अलग रख देंगे। खरबूजे के अंदर के सीड्स निकालने के बाद अब हम खरबूजे को स्लाइसेस में कट कर लेंगे। खरबूजे को स्लाइसेस में कट करने के बाद हम खरबूजे को पील आउट करेंगे। और ये देखिए, हमने खरबूजे की एक स्लाइस तैयार कर ली है और इसी तरह हम सारे खरबूजे को स्लाइसेस में कट कर लेंगे। खरबूजे को स्लाइसेस में कट करने के बाद अब हम इन स्लाइसेस को रफली चॉप कर लेंगे। और ये देखिए, हमने खरबूजे की स्लाइसेस को रफली चॉप कर लिया है और अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इस जार में खर चॉप किए हुए ये खरबूजे ऐड कर देंगे। जार में खरबूजे ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। चीनी ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी ice cube. Ice cube add करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे आवश्यकता अनुसार बिल्कुल चिल्ड दूध। दूध ऐड करने के बाद आप चाहें तो इसमें वनीला आइसक्रीम भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम जार को बंद कर देंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। और ये देखिए, हमने सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये जो शेक बनकर तैयार हुआ है वो कितना थिक बना है। बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का हमें muskmelon shake चाहिए। muskmelon shake रेडी हो गया है, तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। तो muskmelon shake को सर्व करने के लिए हम यहाँ पर एक सर्विंग ग्लास लेंगे और इस सर्विंग ग्लास को muskmelon shake से फिल कर देंगे। ग्लास को muskmelon shake से फिल करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी vanilla ice cream. Vanilla ice cream add करना टोटली ऑप्शनल है, लेकिन वनीला आइसक्रीम ऐड करने से muskmelon shake का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। साथ ही इस शेक को और भी सुंदर दिखने के लिए हम इसे गार्निश करेंगे थोड़े से रूह अफ़ज़ा से।
आप चाहें तो इसमें चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं गार्निशिंग के लिए। साथ ही हमने इसे गार्निश किया है खरबूजे की एक छोटी सी स्लाइस को चॉप करके और आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट muskmelon shake बनकर तैयार हुआ है और इस muskmelon shake को मेरे घर में सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। तो इस गर्मी पर आप इस muskmelon shake की रेसिपी को अपने घर पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये muskmelon shake या खरबूजे के शेक की रेसिपी कैसी लगी।